सबसे पहले यहाँ देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे फाउंडेशन पेपर वन, आपको भी इस तरह से अपने एक आप लोगों को कॉपी लेना है इस तरह का, और ये कॉपी लेकर आपको जो है पहले फाउंडेशन वन का आपको जितने भी टॉपिक आपको नोट्स में दिया हुआ है ना, वो सारे टॉपिक पंद्रह सोलह टॉपिक को पहले लिख लेना है। का अर्थ, फिर परिभाषा, फिर उद्देश्य, फिर कार्य, फिर आवश्यकता, महत्व और प्रकृति। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन का आंसर ऐसा भी होगा कि मिलता जुलता लगेगा, तो आप और इसके लिए आपको ग्रुप में एक्टिव रहना होगा। व्हाट्सएप ग्रुप आप लोगों को जो बनाया गया है उसमें हम इन्फॉर्म कर देंगे।
तो ये वीडियो jharkhand deled session 2022-24 के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 2 साल के सिलेबस को 10 दिन से भी कम समय में अगर बेहतरीन तैयारी करना है तो कैसे तैयारी करना है इस वीडियो में बताएंगे। तो सारा चीज़ बताएंगे एक एक करके, हर एक वीडियो में बताए गए बातों को फॉलो कीजिएगा, वीडियो को पूरा का पूरा देखिएगा, कहीं पे स्किप मत कीजिएगा। तो ये वीडियो आपके लिए एक वरदान होगा और 10 से दिन से भी, 10 दिन से भी कम टाइम में आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो सब कुछ बताने से पहले आपको यहाँ पे नोट्स को कैसे पढ़ना है ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। चलिए पहले इसको बता देते हैं। देखिए पहले आपको करना क्या है, DELED session 2022-24 जो एप्लीकेशन से आपको नोट्स मिला होगा उस नोट्स को ओपन कीजिए। यहाँ पे देखिए हमने फाउंडेशन पेपर 1 को ओपन किए, तो आपको हम इस वीडियो में बताएंगे कि कैसे आपको पढ़ना है और टॉपिक बाय टॉपिक आपको कैसे कॉपी में उतारना है, वो आप वैसे ही कीजिएगा जैसे वीडियो में बताएंगे। उससे पहले देखिए आपको पढ़ने का तरीका, मेरा जो नोट्स बना हुआ है इस तरह का नोट्स बना हुआ है कि आपको टॉपिक बाय टॉपिक नोट्स में दिया हुआ है। जैसे यहाँ पे टॉपिक नंबर 1 दिया हुआ है शिक्षा, तो शिक्षा से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये कंपलसरी आता भी है। तो यहाँ पे देखिए अगर आप इतने सारे आंसर को हमारे देखेंगे तो देखिए यहाँ पे कितने सारे आंसर लिखा हुआ है। अगर आप इतने सारे आंसर को देखेंगे और लिखेंगे तो लगभग ये 10 से 12 पेज तक चला जाएगा। लेकिन आपको इतने सारे चीज़ को लिखना नहीं है, आपको क्या करना है तो देखिए आपको पढ़ा, पढ़ने का तरीका यही है और इससे आप लोग 10 दिन से भी कम टाइम में तैयारी कर सकते हैं। जैसे चलिए बताते हैं, टॉपिक नंबर 1 शिक्षा। तो शिक्षा से अगर कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपको इतने जितना भी लिखा हुआ है इन सभी चीज़ों में से आपको बस इतना याद रखना है कि एग्जाम में 3 से 4 पेज आपको लिख सके। अब 3 से 4 पेज कैसे होते हैं तो आप इसी वीडियो में बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो 3 से 4 पेज लिखने तक आप लोगों को बस पॉइंट सब याद रखना है। ऐसा नहीं है कि इसको पूरा आपको रट्टा मारना है, इसको पूरा का पूरा आपको कॉपी में उतारना है, ऐसा कुछ मत कीजिएगा। करने, पढ़ने का तरीका यही है कि आपको टॉपिक याद रखना है और टोटल जैसे फाउंडेशन पेपर 1 बता रहा है 16 टॉपिक्स दिया हुआ है और 16 टॉपिक्स का हर टॉपिक्स का आपको तीन से चार, तीन से चार पेजेस आंसर जितना होता है उतना ही आपको आंसर याद रखना है। बस आपको इस सारे चीज़ों को पढ़ लेना है और मेन मेन पॉइंट आपको याद रखना है और उसी को अपने अपने शब्दों में 3 से 4 पेज हो जाए तो काफ़ी है आपकी एग्जाम के बेहतरीन तैयारी के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ जैसे कि यहाँ पे टॉपिक नंबर 2, तो अगर क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिक्षा के प्रकार में रूप, या तो आपको इस तरह से पूछ लेगा। देखिए शिक्षा के 3 रूप होते हैं, औपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा और निरौपचारिक शिक्षा। तो करना क्या है, इन तीनों के बारे में यहाँ पे देखिए डिटेल्स में दिया हुआ है, तो आपको बस इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेना है और इसका मेन मेन पॉइंट याद रखना है। कितना, 3 से 4 पेज लिखने तक। इसको पूरा का पूरा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है सर। अगर आप इसको पूरा का पूरा लिखिएगा तो लगभग 7 पेज 10 पेज तक हो जाएगा, तो इतना सारा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आपको एग्जाम में जिस टॉपिक से भी क्वेश्चन आएगा उसका 3 से 4 पेज आंसर हो, बस इतना ही आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए देखिए तीसरा टॉपिक आपको दिखाता है शिक्षा के वैयक्तिक उद्देश्य। तो इस, इसका देखिए कितना सारा आंसर आप लोगों को दिया होगा। इतना सारा आंसर आप ना याद कर पाएंगे और ना आपको याद रहेगा। तो इसके लिए आपको बस यही करना है, जो मेन मेन यहाँ पे जैसे टॉपिक दिया हुआ है इस सारे टॉपिक्स को सिर्फ ऐसा याद कीजिए कि 3 से 4 पेज बस आपको एग्जाम में लिखने के लिए आ जाए।
स्वागत है एक बार फिर से आप सभी तमाम साथियों का आपके अपने YouTube channel MSA classes पर। तो jharkhand deled session 2022-24 की बेहतरीन तैयारी के लिए एक बार फिर से MSA CLASSES तैयार है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Session 2022-24 की बेहतरीन तैयारी के लिए आप लोग को टिप्स बताएंगे कि कैसे आप लोग को सिर्फ 15 से 20 दिन अगर आप टाइम दे देते हैं, हमारे नोट्स और हमारे गाइडेंस को फॉलो करते हैं तो आप एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख रहे होंगे 2020-22 का ये रिजल्ट है, आप एप्लीकेशन पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा 2023 में ये टॉपर है हमारे, और ये सारे के सारे रिजल्ट आपका 88, 89% आप लोगों को दिख रहा होगा 2019-21 का। तो सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को 2 साल के कोर्स को 30 दिन में पूरी तैयारी करने के लिए MSA CLASSES के नोट्स और गाइडेंस काफ़ी है। तो इस वीडियो को कोई भी स्किप मत कीजिएगा जो भी वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में आप लोग जो भी नोट्स को परचेज किया है या फिर परचेज करने वाला है तो कैसे आपको पढ़ना है ताकि आप लोग सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 दिन में ही इसको अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम से रिलेटेड और तमाम जानकारी और एग्जाम की तैयारी से रिलेटेड आपको इस वीडियो मिलता रहेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए जो आपको टोटल एग्जाम होगा, टोटल सब्जेक्ट्स पेपर होगा, 10 पेपर का एग्जाम होगा। बहुत सारे सवाल आता है कि सर कौन कौन सा पेपर का एग्जाम होता है, बहुत सारे स्टूडेंट को पता नहीं होता है। तो देखिए आप लोग का जो कंप्यूटर, होम साइंस वगैरह वगैरह जो भी सब्जेक्ट होता है वो कॉलेज लेवल पे आपको प्रैक्टिकल में ऐड हो जाता है। लेकिन आपका जो फाइनल एग्जाम होता है JAC BOARD लेते हैं, इसमें आपको फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों को कॉम्बिनेशन करके एक साथ लिया जाता है। यानी आपको फर्स्ट ईयर का सिलेबस और सेकेंड ईयर का सिलेबस, दोनों सिलेबस को पढ़ना होगा। तो आप लोगों में से जिन्होंने अभी तक कोर्स को परचेज नहीं किया है तो यहाँ पे एप्लीकेशन को आप लोग, अ, पहले प्ले स्टोर पर जाके MSA CLASSES को डाउनलोड कर लीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे पेड कोर्स में जाकर आपको जो है कोर्स हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम जो भी आपको परचेज करना है परचेज कर लीजिएगा। और जो परचेज कर चुके हैं ऑलरेडी तो यहाँ पे आपको जो है दिखेगा माई कोर्स, ठीक है। माई कोर्स पे आपको जाना है, यहाँ पे जो आप कोर्स परचेज करेंगे वो यहाँ पे शो होगा, तो व्यू कोर्स को ओपन कर लेना है। आपको यहाँ पे से जो दिख रहा होगा सेकंड फोल्डर, इसी में आपको नोट्स मिल जाएंगे, जो टोटल आपको 10 पेपर का नोट्स दिया जाता है, जिसमें फाउंडेशन 1 2 3 4 ये जो 4 पेपर है ना, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पेपर है और यही पेपर सबसे ज़्यादा आपको पढ़ना भी है और लिखना भी है। फिर भी हमारी तरफ से जो नोट्स बनाया जाता है वो बहुत ही कम से कम टॉपिक में बनाया जाता है। फाउंडेशन 1 2 3 और 4 हर पेपर में आपको सिर्फ और सिर्फ 15 या 16 टॉपिक ही दिया हुआ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए फाउंडेशन पेपर 1 में यहाँ पे टॉपिक नंबर 1 शिक्षा, इसके अलावा टॉपिक नंबर 2 यहाँ पे दिखा देते हैं शिक्षा के प्रकार एवं रूप। तो इसको कैसे पढ़ना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए बहुत सारा यहाँ पे आपको आंसर दिख रहा होगा। अगर आप इतना सारा आंसर लिखने जाएंगे ना तो आपको 5-6 पेज भी हो सकता है, लेकिन आपको एग्जाम में 3 से 4 पेज लिखना है। तो कैसे लिखना है और क्या क्या लिखना है चलिए बताते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग कोर्स परचेज कर लीजिएगा। इसके अलावा बहुत सारे स्टूडेंट को जो है वीडियो क्लास के माध्यम, वीडियो क्लास के बारे में भी जानकारी जो है नहीं होता है। तो देखिए यहाँ पे आपका थर्ड नंबर पे जो है यहाँ पे आपको वीडियो क्लास मिल जाएगा, फाउंडेशन 1 2 3 4। इसमें टॉपिक वाइज यूट्यूब पर कराया गया था, जिसमें हर पेपर में हम 8 टॉपिक्स, लगभग 8 से 10 टॉपिक हर पेपर में, फाउंडेशन 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, सबका यूट्यूब पे कराया गया है। तो यहाँ से आप जैसे क्लिक कीजिएगा ना तो आपका यूट्यूब में आ जाएगा जो आप यहाँ पे टॉपिक वाइज। इसके अलावा जो बचे हुए टॉपिक्स है एक ही वीडियो में कवर किया गया है। जैसे यहाँ पे देखिए फाउंडेशन, ठीक है, नीचे जाइएगा, foundation 1 video class remaining topic, video class remaining 2, तो देखिए फाउंडेशन 2 3 4, तो ये 4 तक आप लोगों का जो है जो भी बचे हुए टॉपिक है ना एक ही वीडियो में कवर किया गया है। जैसे फाउंडे-, फाउंडेशन 1 में जितने भी टॉपिक बचे हुए हैं वो एक ही वीडियो में कवर किया हुआ है। सबसे लास्ट में देखिए यहाँ पे DElEd Hindi paper 5 complete video, सिर्फ आपको देखिए यहाँ पे 1 घंटा 17 मिनट में, ठीक है, 1 घंटा 17 मिनट इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं ना तो आपको डीएलएड में जो हिंदी पेपर आपका आता है तो 1 घंटे 17 मिनट में पूरी तैयारी हो जाएगी। यानी अगर आप इसको मान के चलिए कि दिन में कभी भी इसको 1 घंटा या 2 घंटा समय निकाल के देख लेते हैं तो आपको हिंदी पेपर की तैयारी इतना आसान हो जाएगा कि आपको नोट्स पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और वीडियो को लास्ट में हम आप लोग को सजेशन भी करेंगे कि जो ग्रामर वगैरह आते हैं उसमें क्या-क्या पढ़ना होता है। जैसे आपको यहाँ पे दिखा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका वीडियो आ जाएगा इस तरह से आपको आगे देखिए वीडियो यहाँ पे दिया हुआ है, वीडियो पढ़ाया जा रहा है, इसको आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है।
और दूसरा विशिष्ट उद्देश्य, सामान्य उद्देश्य में ये सब पॉइंट आपको लिखना है और विशिष्ट उद्देश्य में ये सब लिखना है।
इस तरह से आपको यहाँ पे आप डाउनलोड करके इसको बाद में देख सकते हैं ऑफलाइन में, वो आपको बाद वाला वीडियो में बता देंगे।
चलिए सामान्य उद्देश्य में क्या क्या आता है, मातृभाषा शिक्षा का उद्देश्य।
तो टोटल 10 पेपर्स का एग्जाम होगा जिसमें आपको ये सारा पेपर आपका एग्जाम देना होगा। Paper 1 foundation paper 1, paper 2 foundation paper 2, paper 3 foundation paper 3 और पेपर 4 फाउंडेशन पेपर 4। इसी टॉपिक को सबसे ज्यादा पढ़ना होगा, इसीलिए इसमें आपको हर पेपर में सबसे सिलेक्टेड टॉपिक्स दिया गया है, सिर्फ और सिर्फ 15 से 16। सारे टॉपिक्स को कैसे पढ़ना है यहाँ पे आप लोग को एक एक करके हम समझा रहे हैं, उसको आप लोग को देखिएगा वीडियो को पूरा, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पे ये सारा टॉपिक आपको कर लेना है। अब टोटल हर पेपर में आपको 60 यानी 60 नंबर का एग्जाम होगा और बाकी चा-, 40 नंबर आपका प्रैक्टिकल जुड़ेगा। ठीक, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे फाउंडेशन पेपर 1 आपको भी इस तरह से अपने एक आप लोगों को कॉपी लेना है इस तरह का, और ये कॉपी लेकर आपको जो है पहले फाउंडेशन 1 का आपको जितने भी टॉपिक आपको नोट्स में दिया हुआ है ना वो सारे टॉपिक 15-16 टॉपिक को पहले लिख लेना है। जैसे यहाँ पे देखिए शिक्षा, ठीक है, टॉपिक नंबर वन है शिक्षा, दूसरा है शिक्षा के प्रकार, शिक्षा के वैयक्तिक उद्देश्य, प्रमुख शिक्षावाद जैसे प्रकृतिवाद, आदर्शवाद, यथार्थवाद, प्रयोजनवाद, ये सारा आपको नोट्स में मिल जाएंगे। तो एक एक टॉपिक को आपको यहाँ पे उठा के आपको यहाँ पे लिखना है। तो देखिए टोटल मैंने जितने भी आप लोग को नोट्स दिए हैं उसमें टोटल पंद्रह इंपॉर्टेंट टॉपिक्स दिया हुआ है, ठीक है। तो इन्हीं पंद्रह टॉपिक को आपको पढ़ कर जाना है और इन्हीं पंद्रह में से आपको देखिएगा क्वेश्चन देखने को मिलेगा एग्जाम हॉल में, ठीक है, एग्जाम पेपर में। और एक आपका टॉपिक यहाँ पे हम एक्स्ट्रा दिए हैं, ये टॉपिक क्या है, शॉर्ट नोट्स। इसमें होता क्या है कि आपको चार ऑप्शन दिया जाएगा, चार ऑप्शन में से किसी दो ऑप्शन या टॉपिक पर आपको शॉर्ट नोट्स आंसर लिखने के लिए आएगा, जो कि क्वेश्चन नंबर एट में होगा। तो ये आपके सामने ऑप्शनल होगा। बाकी सात क्वेश्चन जो आपको आएगा उनमें से अगर आप इनमें से आपको कोई ना कोई पांच क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, आपको इसको लिखना है। अब मान लीजिए फाउंडेशन पेपर वन लिखे, फाउंडेशन पेपर वन में शिक्षा है, टोटल कितना टॉपिक, पंद्रह टॉपिक, यानी सोलह टॉपिक मान के चलते हैं, तो सोलह टॉपिक। देखिए topic number one, topic number one में करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपको क्या किए, शिक्षा। तो इस आपको देखिए यहाँ पे दिखा देते हैं, टॉपिक वन में क्या लिखे, यहाँ पे शिक्षा लिखे, टॉपिक टू में लिखे शिक्षा के प्रकार। तो यहाँ पे देखिए शिक्षा हो गया, शिक्षा का अर्थ आप नोट्स पढ़िएगा ना तो आपको सबसे पहले हाईलाइट करते रहेगा शिक्षा का अर्थ, फिर परिभाषा, फिर उद्देश्य, फिर कार्य, फिर आवश्यकता, महत्व और प्रकृति। ये प्रकृति और महत्व विशेषता सेम सेम चीज है। अगर आप ये सारे चीज कर लेते हैं, एक ही एक ही बात है, आवश्यकता, महत्व, विशेषता, तो प्रकृति भी उसी में से आप लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए बहुत सारा क्वेश्चन का आंसर ऐसा भी होगा कि मिलता जुलता लगेगा, तो आप इसको आसानी से और भी तैयारी कर सकते हैं और अपना अपना शब्द यूज करके उसको आप लोग लिख सकते हैं। तो देखिए शिक्षा के एक टॉपिक को आप लोग कितने जल्दी, आप मैक्सिमम इसमें आधा से एक घंटा दीजिएगा ना तो ये आपका कंप्लीट हो जाएगा, यानी एक दिन में एक टॉपिक हो गया। दूसरा टॉपिक देखिए, टॉपिक नंबर टू, शिक्षा के प्रकार। अब शिक्षा के कितने प्रकार है, तो तीन प्रकार है, औपचारिक, अनौपचारिक और निरौपचारिक। तो यहाँ पे समझाने के लिए आपको क्या किया है, अलग अलग बंटवारा कर दिया, इस तरह से आपको बंटवारा कर देना है। और मेन मेन जो इसके बारे में, औपचारिक शिक्षा के बारे में थोड़ा सा लिख दीजिएगा और बाकी नोट्स पढ़िए। और नोट्स के अलावा आपको जो क्लासेस दिया हुआ है नहीं समझ में आ रहा तो क्लास देखिए, लेकिन मेरे ख्याल से आप लोगों को नोट्स अगर आप पढ़ लेते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट नोट्स बनाया गया है, और उसके बाद इस तरह से आपको कॉपी में कर लेना है। इसमें होता क्या है कि जब आप एग्जाम के टाइम रिवीजन करेंगे तो बहुत जल्दी आपको समझ में आएगा। एग्जाम से पहले भी अगर आप देख के भी जाएंगे ना दो तीन घंटा इसको एक दिन पहले, तो आप आराम से एग्जाम हॉल में लिख सकते हैं। इसके बाद देखिए औपचारिक शिक्षा और निरौपचारिक शिक्षा में अंतर। तो शिक्षा के प्रकार में आपको जब भी सवाल आएगा तो यही चीज आपको लिखना होगा। इस तरह से आपको टॉपिक वाइज लिख लेना है, यानी एक दिन में अगर आप चाहें तो सिर्फ और सिर्फ पांच टॉपिक कर सकते हैं, यानी टोटल तीन दिन में एक फाउंडेशन पेपर वन आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप इसको तैयारी कर सकते हैं। तो इसके अलावा जो आपको अभी मोबाइल में दिखा है हिंदी पेपर फाइव का, सिर्फ एक घंटा सत्रह मिनट में पूरा कंप्लीट वीडियो क्लास है। यानी अगर आप एक घंटा सत्रह मिनट निकाल के पूरा हिंदी वीडियो को देख लेते हैं पेपर फाइव को, तो आपको नोट्स पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगा। इतना ईजी आप लोग का तैयारी हो जाएगा। यानी पूरा दिन में आपको इस वीडियो को 2 घंटे निकाल के देखना है और एक बार नोट्स को पढ़ लेना है और फिर ये आपका तैयारी हो जाएगा। इसके अलावा English paper 6, mathematics paper 8, social science paper 9, ठीक है, और साइंस पेपर 10, ये चारों का भी वीडियो आपको उसी में आपको द-, अपलोड हो जाएगा या आपको दिख जाएगा। और इसके लिए आपको ग्रुप में एक्टिव रहना होगा। व्हाट्सएप ग्रुप आप लोगों को जो बनाया गया है उसमें हम इन्फॉर्म कर देंगे। तो 1 से 2 घंटे के वीडियो में कंप्लीट वीडियो क्लास में पूरी तैयारी, यानी एक वीडियो बराबर एक दिन और एक दिन बराबर एक पेपर। एक वीडियो में ही आपको एक दिन में एक पेपर कंप्लीट हो जाएगा। 4 पेपर यहाँ पे है हिंदी, टोटल 5 पेपर 5 दिन, और उधर आपको फाउंडेशन 1 2 3 4 तीन से लेकर चार, तीन से लेकर 4 दिन, यानी 3 4 12 दिन, 12 और आप समझ लीजिए कि 5, टोटल आपको सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 दिन काफ़ी है आपकी बेहतरीन तैयारी के लिए। बाकी समय समय पर आपको ग्रुप के माध्यम से बताएंगे। तो ये रहा तैयारी करने का तरीका। बाकी आपको नोट्स को पढ़ने के लिए यही करना है, ठीक है। व्यू कोर्स पर जाना है, नोट्स को एक बार देख लेना है। देखिए यहाँ पे आपको टॉपिक वाइज भी दिखा देता है। जैसे देखिए शिक्षा, ठीक है, आपको क्या बताया अभी यहाँ पे देखिए शिक्षा का टॉपिक है, 2 नंबर पे जाइएगा। हर पेपर का एक ही बात है, ठीक है, इसी तरह से आपको करना है पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4 के साथ। तो शिक्षा के प्रकार एवं रूप है। इसके बाद तीसरा टॉपिक निकालते हैं, शिक्षा के व्यक्तिक उद्देश्य, ठीक है, आप लोग देख रहे होंगे शिक्षा के व्यक्तिक उद्देश्य ये भी दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए शिक्षा के व्यक्तिक उद्देश्य। इसके अलावा नीचे जाते हैं तो देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में देखिए प्रकृतिवाद हुआ, इसके अलावा देखिए आदर्शवाद हुआ, ये सारा यहाँ पे देखिए। उसके अलावा देखिए यथार्थवाद हुआ। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों को देखिए यहाँ बहुत सारे यहाँ पे लिखा रहेगा आंसर, ठीक है, देखिए बहुत लंबा आंसर लिखा रहा है। लेकिन इतना अगर आप लिखने जाएंगे ना, मान लीजिए आपका क्वेश्चन आ गया प्रयोजनवाद लिखने के लिए, प्रयोजनवाद के साथ साथ आपको आ गया कि यथार्थवाद और प्रयोजनवाद को लिखे और इसका अंतर स्पष्ट करें। तो आपको इतना सारा अगर आप लिखेंगे इन दोनों को तो देखिए कितना पेज हो सकता है, लगभग 8-9 पेज हो जाएगा। लेकिन इतना तो लिखना नहीं है, आपको करना क्या है, जैसे मान लीजिए यथार्थवाद, तो इनमें से जो मेन मेन चीज आपको जो है समझना है और इसी में से आपको पॉइंट उठा के रखना है और दोनों का पॉइंट आपको मिक्स करके 3 से 4 पेज याद रखिएगा, 4 पेज सबसे बेटर है, 4 पेज आपको लिखना है। 4 पेज कैसा होगा तो चलिए वो भी दिखा देता है। देखिए एक पेज, 1 2 3, ठीक है, 1 2 और इधर 3 और ये 4, इस तरह से आपको लिखना है। ऐसा नहीं कि 1 में 1, ठीक है, उसके बाद 2 में 2, ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि आपको 1 मतलब 1, इसके बाद 2, फिर आप पीछे चले 3, फिर 4, इस तरह से आपको आंसर लिखना है। 5 पेज भी लिख सकते हैं अगर आपके पास टाइम रहा तो। और सबसे ज़्यादा जो लिखना है आप लोगों को वो है फाउंडेशन पेपर ही, 1 2 3 4, और बाकी पेपर में सिर्फ और सिर्फ आपको 2 थ्योरी आएगा, ठीक है। बाकी जो हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ हो, सोशल साइंस हो, साइंस हो, इसमें 2 क्वेश्चन थ्योरी आएगा और दोनों क्वेश्चन थ्योरी के लिए आपको कंप्लीट नोट्स दिया गया है, आप लोग उसको आसानी से पढ़ सकते हैं। चलिए वो भी आपको दिखा देते हैं। देखिए फाउंडेशन, अ, यहाँ पे हिंदी दिखाते हैं। देखिए हिंदी में ये सारा देखिए टोटल आपको टॉपिक 1 से लेकर यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 6 से 7 या 8 टॉपिक देखने को मिलेगा।